Good morning friends, ajay recipes में आपका स्वागत है। यदि आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और घंटी वाले बटन को जरूर दबाएं ताकि आपको कोई भी हमारा वीडियो सबसे पहले मिल सके।
आपको बनाने जा रहे हैं healthy tasty zero oil breakfast. हम बताएंगे बिना तेल की सहायता से एक शानदार मज़ेदार नाश्ता आप किस टाइप से तैयार कर सकते हैं। ब्रेड और आप सब्जियों से हमने ये नाश्ता बनाया है, बहुत ही हेल्थी होगा, टेस्टी होगा, झटपट तरीके से बन जाएगा। आप इसे सॉस के साथ, चटनी के साथ खा सकते हो। इसके लिए मैंने 200 ग्राम बेसन लिया है, नॉर्मल बेसन है। यहाँ पे मैंने इसमें एक चम्मच दही डाली है। दही बिल्कुल फ्रेश होना चाहिए जो आप लें। इसमें नमक डाल देंगे, नमक आप स्वाद के अनुसार थोड़ा सा डाल दें, कम या ज़्यादा अपने टेस्ट के अकॉर्डिंगली। एक मैं अजवाइन क्रश करके डाल दूंगा थोड़ी सी इसमें, और इसमें मैं थोड़े से हरे धनिए के पत्ते भी डाल दूंगा। और इसमें हम एक कप पानी डालेंगे। आप अपने पास कोई भी कटोरी या कप हो उससे नाप करके डाल दें और इसको मिक्स कर लें। एक आपको पतला घोल बनाना है, बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं हो, बहुत ज़्यादा पतला नहीं हो, मीडियम घोल आपको बनाना है। थोड़ा सा मैंने पानी और डाला है और इसको हम इस तरीके से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करके इसको हम घोल बनाएंगे। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा चिली फ्लेक्स लिया है, आप चाहें तो नॉर्मल रेड चिली पाउडर भी ले सकते हैं, चिली फ्लेक्स से ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है। यहाँ पे आप थोड़ी सी मिर्ची भी डाल सकते हैं, लाल कलर की जो आती है। ये देखिए इस तरीके से इसकी कंसिस्टेंसी हो जाएगी। घोल इस तरीके से आपको बनाना है। अब मैंने कुछ ब्रेड स्लाइस ली है, कुछ सब्जियां हैं जो हमारे घर में हैं, जैसे ये शिमला मिर्च है, ये मटर है, ये आलू है जो मैंने उबाल लिए थे। इस तरीके से आप आलू उबले हुए ले लें। एक प्याज है, एक टमाटर है। इसके अतिरिक्त कोई भी आप सब्जी जो भी आपके घर में पड़ी हुई हो वो ले सकते हैं। पालक ले सकते हैं, गाजर ले सकते हैं। यहाँ पे मैंने एक नॉन स्टिक तवा लिया है, उसमें मैंने ये थोड़े से जीरा पाउडर डाला है, थोड़ा सा राई पाउडर, राई डाली है और ये काली मिर्ची है। इन सबको हम डाल करके सेक लेंगे। लगभग एक से डेढ़ मिनट में सिक जाएगी। जब ये सिक जाएगी तो अब हम इनमें एक प्याज डालेंगे, कटा हुआ प्याज है जो मैंने लिया है। एक टमाटर है जो हमने बारीक काट लिया था, वो भी हम इसमें डाल देंगे। एक यहाँ पे मैं शिमला मिर्च को काट करके डाल रहा हूँ। उबले हुए मटर हैं जिन्हों को हमने लिया है, फ्रेश मटर भी ले सकते हैं। एक कटोरी मैंने पालक लिया है। इसके अतिरिक्त जो भी आपके घर में मसाले हो, सब्जियां पड़ी हो, आप उन्हें ले सकते हैं। यहाँ पे यदि आप ऑयली recipe खाना पसंद करते हैं तो थोड़ा सा ऑयल डाल करके जीरा और राई को सेक करके उसमें ये सब्जियां डाल सकते हैं। यहाँ पे मैंने कुछ कटे हुए प्याज हैं, हरे प्याज हैं, वो लिए हैं और दो उबले हुए आलू हैं जो लिया है। इन सबको डाल करके हम मिक्स कर देंगे। आप चाहें तो सब्जियां कच्ची भी डाल सकते हैं, लेकिन कच्ची सब्जियों में ज़्यादा अच्छा स्वाद नहीं आएगा, इसलिए हम दो से तीन मिनट में इनको पका लेंगे। यहाँ पे ढक्कन रख दूंगा मैं इसके ऊपर ताकि भाप में दो से तीन मिनट में पक सके। ये देखिए पक गई है आपकी ये सब्जियाँ सारी, थोड़ा सा इनका कच्चापन निकल गया है। अब हम इनमें मसाले डालेंगे। यहाँ पे मैंने आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाला है, आधा छोटा चम्मच नमक डाला है। नमक आप कम या ज़्यादा अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल लें। आधा छोटा चम्मच हरी हल्दी डाली है और एक चम्मच मैंने यहाँ पे हरा धनिया पाउडर डाला है। इसके अतिरिक्त आप और भी मसाले जो भी आप डालना चाहें, जैसे अमचूर है, गरम मसाला है, वो भी आप इसमें डाल सकते हैं। यहाँ डाल मसाले डाल करके हम इन्हों को मिक्स कर देंगे, ढंग से मिक्स कर देंगे और दो मिनट के लिए और पकाएंगे ताकि मसाले इनमें पक सकें। ये देखिए इस तरीके से ये आपकी ग्रेवी बनकर के तैयार हो गई। यहाँ पे ये ग्रेवी तैयार हो गई है। यहाँ पे ये घोल भी आपका बन करके तैयार हो गया। इसकी कंसिस्टेंसी देखें आप, इस तरीके से हो गई है। अब यहाँ पे मैं थोड़ा सा पानी और डाल दूंगा ताकि थोड़ा सा इसको और लिक्विड हम कर सकें। यहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा पतला घोल नहीं चाहिए, बहुत ज़्यादा गाढ़ा घोल नहीं चाहिए। एक ब्रेड स्लाइस ले रहा हूँ मैं, इसको एक तरफ से डिप करेंगे, दोनों तरफ से इसमें आपको मसाला नहीं लगाना है बेसन का। एक नॉन स्टिक तवा ले रहा हूँ, उसके ऊपर मैं डायरेक्ट ही इसको डाल दूंगा। आप ये ध्यान रखें कि यदि आप विदाउट ऑयल बना रहे हैं तो आप नॉन स्टिक तवे पे ही बनाएं, यदि नॉर्मल तवे पे बनाएंगे तो चिपक जाएगा। यहाँ पे जो हमारे आलू का मसाला था वो उस मसाले को हम इसमें डाल देंगे। ये सब्जियों के मसाले हैं जिसको हमने सेक लिया था बिना तेल की सहायता से, हम उसको डालेंगे और इसको ऊपर थोड़ा सा बेसन का जो घोल है हमारा वो भी हम इस पे डाल देंगे ताकि दोनों तरफ से ब्रेड सिक सके। और ये जो सब्जियां हैं यदि हम इसके ऊपर घोल नहीं डालेंगे तो सब्जियां अलग हो जाएगी, हट जाएगी। इसके लिए मैंने थोड़ा सा बेसन डाला है ताकि दोनों तरफ से हम इसको सेक सकें। ये देखिए एक तरफ से सिक गई है और दूसरी तरफ से हम इसका डायरेक्शन चेंज कर देंगे। आपको दो से तीन बार इसका डायरेक्शन चेंज करना है ताकि ब्रेड दोनों तरफ से पूरी तरीके से सिक जाए। यहाँ देखिए बेसन डालने की वजह से सब्जियाँ ब्रेड के चिपक गई और बाहर नहीं निकली। यदि आप डायरेक्ट डालेंगे तो बाहर निकलेगी। ये मैंने दोनों तरफ से सेक लिया है ब्रेड को। ये आपका हेल्थी टेस्टी नाश्ता बन करके तैयार हो गया। अब मैं आपको एक और दिखा रहा हूँ। इस तरीके से आप एक साइड से ब्रेड स्लाइस डिप करेंगे बेसन के घोल में और इसको लगा देंगे। उसके बाद में आप इस पर थोड़ा सा मसाला लगा दें। मसाला चाहें तो आप ना लगाएं, इसकी जगह चीज़ लगा सकते हैं, इसकी जगह मोज़रेला चीज़ या पनीर वगैरह लगा सकते हैं। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा पनीर लिया है जिसको मैं लगा दूंगा। बच्चों को पनीर बहुत पसंद आता है। इस तरीके से हमने दो ब्रेड के ऊपर दो स्लाइस लगा दिए पनीर की और मसाला लगा दिया। अब मैं इसके ऊपर एक ब्रेड लगा दूंगा इस तरीके से, जैसे डिप करके हम लगाते हैं। यहाँ पे मैंने एक साइड डिप की है और जो साइड डिप की है उसको हमने यहाँ पे नीचे रखा है और इस तरीके से हमने यहाँ पे एक ब्रेड स्लाइस लगा दी है, ऊपर मैंने थोड़ा सा बेसन और फैला दिया है ताकि ब्रेड दोनों तरफ से सिक सके। एक तरफ से हमने जो बेसन लगाया था उससे पनीर की तरफ वो चिपक जाएगा, इसलिए हमने उस तरफ भी बेसन लगा दिया है। और अब आप इसको चेंज कर दें, इसका डायरेक्शन चेंज कर दें, दोनों साइड से आपको डायरेक्शन चेंज करके इसको दो से तीन बार में सेकना है। इस तरीके से दबा दें, प्रेस कर दें ताकि ये नीचे से अंदर से भी सिक सकें। ये आपका एक शानदार मज़ेदार पनीर ब्रेड का नाश्ता बनकर के तैयार हो गया। हेल्थी है, टेस्टी है, zero oil recipe है। हमने इसमें बिना तेल की सहायता से बनाया है। यदि आप तेल का इस्तेमाल करें तो थोड़ा सा आप तेल ग्रीस कर सकते हैं इनमें। ये देखिए दोनों साइड से बनकर के तैयार हो गई। ब्रेड अंदर से भी सिक गई है, बाहर से भी सिक गई है। और हमने जो मसाले बनाए थे वो पहले ही हमने सेक लिए थे, अतः मसाले भी कच्चे नहीं है। ये देखिए एक शानदार मज़ेदार हेल्थी टेस्टी नाश्ता आपका बन करके तैयार हो गया। मैं ये पनीर वाला भी आपको स्लाइस तोड़ करके दिखा देता हूँ, अंदर से भी पूरी तरीके से सिकी हुई है। ये देखिए कितनी शानदार और मज़ेदार आपकी ब्रेकफास्ट बनकर के तैयार हुई है। आप इसे बच्चों के टिफ़िन में लगा सकते हैं, बड़ों को, बच्चों को, सभी को बहुत पसंद आएगा। इसको थोड़ा सा गार्निश कर देते हैं हम यहाँ पे, थोड़ा सा टमाटर सॉस से मैं इसको गार्निश कर देता हूँ। एक ही मैंने पुदीने हरे धनिए की चटनी बनाई थी, थोड़ा सा हम इसके ऊपर वो डाल देंगे। और इसके अतिरिक्त मैं थोड़ा सा यहाँ पे पनीर ग्राइंड करके डाल दूँगा ताकि ये ज़्यादा अच्छा दिख सकेगा और पनीर से बच्चों को भी बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। यहाँ पे मैं थोड़ी सी बारीक सेव ले रहा हूँ, उसको भी हम इसके ऊपर फैला देंगे। ये आपका एक zero oil recipe breakfast बनकर के तैयार हो गया। शानदार मज़ेदार recipe है। आप इस recipe को ट्राई करें। यदि आपके कोई सुझाव हो तो दें। यदि आपने अभी तक हमारा चैनल Subscribe नहीं किया तो प्लीज़ Subscribe करें, लाइक करें। यदि आपके कोई कमेंट्स हो तो दें। थैंक्स।